Welcome friends, सो स्वागतम दोस्तों। आज का यह video disease and their treatment series का video है, जिसमें हम diarrhoea दस्त के बारे में जानेंगे। हम जानेंगे diarrhoea क्या है, यह किन किन कारणों से होता है, इसके क्या साइन एंड सिम्टम्स होते हैं, क्या लक्षण दिखाई देते हैं। साथ ही जब diarrhoea होता है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर द्वारा diarrhoea को रोकने के लिए क्या ट्रीटमेंट दिया जाता है, जिसमें हम ओरल ट्रीटमेंट जिसमें टेबलेट तथा सिरप दी जाती है, और इंजेक्टेबल ट्रीटमेंट जिसमें injection तथा ड्रिप लगाई जाते हैं। इन दोनों को सेपरेट सेपरेट जानेंगे। साथ ही हम जानेंगे कि किस प्रकार से Dosage दी जाती है, कितने दिनों तक दिया जाता है। इन सभी बातों को पूरा जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें, जिससे संपूर्ण जानकारी आपको मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट mohit dahdich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learnaboutmedicine। चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। Diarrhoea डाइजेस्टिव सिस्टम से जुड़ी हुई एक समस्या है जो सामान्यतः खाने पीने की गड़बड़ी होने के कारण होती है। यह समस्या उस समय होती है जब हम जो खाना खाते हैं, फूड खाते हैं, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम द्वारा डाइजेस्ट नहीं होता, मतलब खाना हमारे शरीर में नहीं पचता है। तो इस वजह से जो नहीं पचा हुआ खाना, अनडाइजेस्ट फूड है, वो पानी के साथ मिलकर मोशन के रूप में निकलता है और ये मोशन जब बार बार होता है तो हम इसे diarrhoea कहते हैं। और यह diarrhoea जो मोशन है फ्रीक्वेंटली, मतलब दिन में 10 से 12 बार या इससे ज़्यादा समय संख्या बार हो तो उस समय इसे हम एक्यूट diarrhoea कहते हैं। यह diarrhoea किसी भी उम्र के व्यक्ति में हो सकता है। अगर इसके कारणों के बारे में जानें क्या क्या कारण से diarrhoea हो जाता है, तो जो मोस्ट कॉमन कारण है उसमें तो वायरल इन्फेक्शन है। जब वायरल इन्फेक्शन व्यक्ति को होता है, diarrhoea की समस्या होती है। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो, किसी एंटीबायोटिक का साइड इफेक्ट हो गया हो, किसी ने ओवर ईटिंग कर ली मतलब ज़्यादा खाना खा लिया हो, कंटामिनेटेड फूड या कंटामिनेटेड वाटर मतलब संक्रमणित खाना या पानी पी लेने से भी ये समस्या होती है। किसी व्यक्ति का डाइजेस्टिव सिस्टम खराब है तब भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। व्यक्ति का जो इंटेस्टाइन है वो पानी का एब्जॉर्प्शन कर पा, कम कर पा रहा हो, पानी के एब्जॉर्प्शन की कमी उसमें हो, तब ये समस्या हो सकती है। पेट तथा इंटेस्टाइन से जुड़ी हुई किसी प्रकार की बीमारी में व्यक्ति में है, लीवर डिजीज किसी व्यक्ति को है, या कोई व्यक्ति है जिसने एक्सेसिव लेक्सेटिव ड्रग का प्रयोग कर लिया हो, मतलब जो कब्ज तोड़ने की दवा है उसे बहुत ही ज़्यादा मात्रा में ले लिया हो, तो इन सभी कारणों की वजह से व्यक्ति को diarrhoea हो सकती है, दस्त हो सकती है। और जब व्यक्ति को दस्त होती है उसमें कुछ साइन एंड सिम्टम्स, कुछ लक्षण दिखाई देते हैं, उसके बारे में जान लेते हैं क्या क्या लक्षण दिखाई देते हैं। जो सबसे पहला लक्षण है जिसको हमने जाना ही था, बार बार व्यक्ति को मोशन लगेगा। इसके अलावा पेट में दर्द होना, पेट में मरोड़ चलना, यह स्थिति हो सकती है। साथ ही पेट में भारीपन लगना, नोजिया वोमिटिंग मतलब जी मचलाना, उल्टी जैसा लगना, ज़्यादा दस्त लगने पर वेट लॉस हो सकता है, डिहाइड्रेशन मतलब शरीर में पानी की कमी हो सकती है, टायर्डनेस व्यक्ति को थकान हो सकती है, कमजोरी महसूस हो सकती है, कई बार व्यक्ति को चक्कर भी आ सकती है और बेहोशी भी हो जाती है। और इसके अलावा व्यक्ति को बहुत ज़्यादा प्यास लगेगी, ब्लड प्रेशर भी लो हो सकता है और जो यूरिनेशन स्थिति है, जो पेशाब करते हैं वह संख्या कम हो सकती है, यूरिन का जो अमाउंट है वह कम हो सकता है, क्योंकि बार बार दस्त लगने से व्यक्ति के शरीर में पानी की कमी हो जाती है।
तो इस तरह के जो साइन एंड सिम्टम्स से देखे जाते हैं जब व्यक्ति को दस्त की diarrhoea की समस्या होती है। अगर इस बीमारी को शुरुआती स्टेज में ही ठीक कर दिया जाए, इसका इलाज ले लिया जाए तो किसी प्रकार की बड़ी समस्या नहीं, नॉर्मल सी बीमारी है। लेकिन यदि दस्त को, diarrhoea को समय रहते ठीक नहीं किया जाए तो ये बहुत ही भयावह बीमारी का रूप ले लेती, बहुत ही ज़्यादा परेशान करती। इसी कारण से जब भी इस प्रकार के लक्षण आपको दिखाई दे, आपको दस्त लगे, तो तुरंत ही डॉक्टर से मिलना चाहिए। और जब भी हम डॉक्टर के पास diarrhoea की समस्या को लेकर जाते हैं तो उनके द्वारा कुछ पर्टिकुलर ट्रीटमेंट दिया जाता है, वह क्या दिया जाता है उसे भी हम यहाँ पे जान लेते हैं। जो डॉक्टर द्वारा ट्रीटमेंट दिया जाता है उसमें ओरल थेरेपी में टेबलेट तथा साइरप दी जाती है और जो एक्यूट स्थिति होती है उसमें इंजेक्टेबल्स दिए जाते हैं, जिसमें injection तथा ड्रेप जिसे हम इन्फ्यूजन कहते हैं वह लगाए जाते हैं। इनको हम बारी बारी से जान लेते हैं। पहले हम ओरल थेरेपी में क्या क्या दवा दी जाती है उसको जान लेते हैं। ओरल ट्रीटमेंट जब व्यक्ति का किया जाता है तो उसमें छः से सात प्रकार की अलग अलग दवाइयाँ, tablets दी जाती है, जिसमें सबसे पहली टेबलेट है लोपेरामाइड टू मिलीग्राम की टेबलेट। इसके अलावा दूसरी जो अन्य टेबलेट है उसमें नॉरफ्लॉक्सासिन तथा टिनिडाजोल टेबलेट, जिसे आप नॉरफ्लॉक्स टीजेड के नाम से जानते हैं, या ओफ्लॉक्सासिन ओर्निडाजोल की टेबलेट दी जाएगी, जिसे जेनफ्लॉक्स ओजेड के नाम से जानते हैं। इन दोनों में से कोई एक टेबलेट दी जाती है। व्यक्ति में जब पेट दर्द होता है उसको रोकने के लिए ड्रोटावेरिन तथा मेफेनेमिक एसिड कॉम्बिनेशन की टेबलेट, जिसे आप ड्रोट एम से ड्रोटिन एम के नाम से जानते हैं। साथ ही इसके अलावा डाइसाइक्लोमिन या पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन की टेबलेट ही एज ए पेन किलर दी जा सकती है, जो साइक्लोपाम इसकी पॉपुलर ब्रांड नेम। और किसी व्यक्ति को जब उल्टी होती है तो उसे रोकने के लिए डोमपेरिडोन टेबलेट, जो इसकी पॉपुलर ब्रांड है डोम डीटी, या ऑन्डेनसेट्रॉन टेबलेट जिसे आप एम सेट एम डी नाम से या जोफर एम डी नाम से जानते हैं, यह दिया जाता है। जब व्यक्ति को ज़्यादा दस्त लगती है तो उसमें पानी की कमी तथा इलेक्ट्रोलाइट का इम्बेलेंस हो जाता है, तो इसको रोकने के लिए डॉक्टर द्वारा O R S oral rehydration salt दिया जाता है। साथ ही जब व्यक्ति को diarrhoea होता है तो पेट में गैस बनने की स्थिति भी होती है, तो एंटासिड टेबलेट कैप्सूल दिए जाते हैं, जिसमें पेंटाप्राजोल, ओमेप्राजोल, रेबिप्राजोल कोई भी एक दिया जा सकता है। और एक टेबलेट विशेष तौर से व्यक्ति में दी जाती वो होती है रेसिकाडोट्रिल 100 मिलीग्राम की टेबलेट, जिसे आप जी डोट टेबलेट के नाम से जानते हैं। यह इंटेस्टाइन में पानी के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाने का कार्य करता है। ये कुल छह से सात प्रकार की अलग अलग टेबलेट दी जाती है। कितनी मात्रा में इसे दिया जाता है, कितने दिनों तक दिया जाता है, उसको हम यहाँ पे जान लेते हैं। जो लोपेरामाइड टेबलेट है दो मिलीग्राम की, इसे सामान्य अगर किसी को दस्त लग रही है तो दो टेबलेट एक साथ में, जिसे हम टू टेबलेट स्टेट कहते हैं, दी जाती है। उससे दस्त रुक जाए तो अच्छी बात है, नहीं अगर रुके तो उससे व्यक्ति को दिन में तीन बार यह टेबलेट दी जाती है। जो antibiotic tablet जिसके बारे में हमने जाना था, नॉरफ्लॉक्स टी जेड या जेनफ्लॉक्स ओजेड, दोनों में से कोई भी एक टेबलेट दी जाएगी। यह सुबह एक तथा शाम को एक, दिन में दो बार दी जाएगी। इसे भी खाने के बाद में लेने की सलाह दी जाती है। जो पेन किलर टेबलेट है जिसमें ड्रोटिन एम या साइक्लोपाम टेबलेट, इसे दिन में दो या दिन में तीन बार मरीज की आवश्यकता अनुसार दिया जाता है। जो उल्टी रोकने की दवा है जिसे हम ऑन्डेनसेट्रॉन एमसेट के नाम से जानते हैं, डोमपेरिडोन अगर दे रहे हैं तो इसे भी दिन में तीन बार इसे खाने के पहले दिया जाएगा, जो उल्टी रोकने की दवा है। और जो ओ आर एस है इसे जब दिया जाएगा तो एक जो पाउच है उसे एक लीटर बोतल के में मिलाकर पूरे दिन थोड़ा थोड़ा करके पीना होता है। अगर ज़्यादा समस्या है तो दिन में दो पाउच पीने की सलाह भी दी जाती है। व्यक्ति को पेट में जो एसिडिटी हो रही है उसको रोकने जो एंटासिड दिया जाता है, पेंटाप्राजोल, ओमेप्राजोल या रेबिप्राजोल, यह सिंगल साल्ट में भी दिया जा सकता है। इसे हमेशा सुबह खाने के पहले लेना होता है और कोई कोई डॉक्टर इसे पेंटाप्राजोल के साथ में डोमपेरिडोन कॉम्बिनेशन भी देते हैं, इसे भी खाने के पहले एक बार ही लेना होता है। और जो रेसिकाडोट्रिल टेबलेट है, जिसे जी डोट टेबलेट के नाम से आप जानते हैं, इसे दिन में दो बार दिया जाता है, जिससे जो इंटेस्टाइन का एब्जॉर्प्शन है पानी का वह बढ़ सके। इस तरह से यह ट्रीटमेंट दिया जाता है और इस ट्रीटमेंट को व्यक्ति को पाँच से सात दिन दिया जाता है, जिसमें अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। और कोई व्यक्ति है जिसको ओरल थेरेपी देने पर ज़्यादा अच्छा रिजल्ट नहीं मिला हो, या कोई व्यक्ति जिसको एक्यूट diarrhoea हो गया हो, उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, तो उसे इंजेक्टेबल का ट्रीटमेंट दिया जाता है। वह ट्रीटमेंट क्या दिया जाता है उससे भी हम जान लेते हैं। उसमें भी Antibiotic injection, उल्टी को रोकने का injection, दर्द का injection, इस तरह से दिए जाते हैं। कुछ इन्फ्यूज़न दिए जाते हैं जिसे हम ड्रिप कहते हैं। तो सबसे पहले हम एंटीबायोटिक से शुरू करते हैं। जो एंटीबायोटिक injection दिया जाता है उसमें होता है जेंटामाइसिन 80 मिलीग्राम का injection या एमिकासिन 500 मिलीग्राम का injection. इन दोनों में से कोई भी एक injection दिया जाएगा, जिसे आईवी इंट्रावीनस रूट से दिया जाता है और दिन में दो बार दिया जाता है। Antibiotic injection में एक छोटी ड्रिप आती है जो हंड्रेड एमएल की है, आप सभी इसे भलीभांति जानते हो, वो है मेट्रोनिडाजोल ड्रिप या मेट्रोनिडाजोल I.V infusion इसे कहते हैं। साथ ही सिप्रोफ्लोक्सासिन I.V infusion, इन दोनों में भी एक दिया जाएगा। मतलब शुरुआती जो एंटीबायोटिक injection जाने थे जेंटामाइसिन, एमिकासिन, इसमें से एक और मेट्रो सिप्रो, इन दोनों में से कोई भी एक, एक एक कॉम्बिनेशन करके दिया जाता है। और किसी व्यक्ति को पेट में दर्द हो रहा है तो डाइसाइक्लोमिन injection दिया जाता है या डाइक्लोफिनेक injection भी कई बार दिया जाता है, जिससे कि दर्द रुक जाता है। उल्टी को रोकने के लिए एमसेट injection जो दो एम एल का एम्पूल है, एडल्ट में पूरा एक एम्पूल दिया जाता है। एसओएस में इसको दिया जा सकता है या दिन में दो बार या दिन में तीन बार मरीज की नीड के अकॉर्डिंग उसे दिया जाता है। और कोई व्यक्ति है जिसमें ज़्यादा दस्त लगने के कारण शरीर में पानी की कमी हो गई हो, उसका ब्लड प्रेशर लो हो गया हो, तो उसको रिकवर करने के लिए डॉक्टर द्वारा एनएस नॉर्मल सलाइन इन्फ्यूजन या DNS dextrose with normal saline infusion या आरएल रिंगर लैक्टेट सॉल्यूशन, इनमें से कोई भी एक 500 सौ एमएल की जो बोतल है वह लगाई जाती है। इसे दिन में एक बार लगाया जाता है, ज़्यादा सीवियरिटी हो दिन में दो बार भी लगाया जा सकता है। एक बात यहाँ पे ध्यान रखें, यदि किसी व्यक्ति का दस्त ज़्यादा लगने के कारण ब्लड प्रेशर लो हो गया है तो उस समय डी फाइव जो डेक्सट्रोज पाँच परसेंट या डेक्सट्रोज पच्चीस परसेंट है वह नहीं लगाई जाती, कोई ज़्यादा फायदा नहीं करती क्योंकि ब्लड प्रेशर को यह नहीं बढ़ा पाती। तो ब्लड प्रेशर तथा इलेक्ट्रोलाइट का इम्बेलेंस हुआ है उसको ठीक करने के लिए जो तीनों एन एस, आर एल तथा डी एन एस, इनमें से कोई भी एक ड्रिप लगाई जाती है। और यह ट्रीटमेंट सामान्यतः दो से तीन दिन किया जाता है, उसके बाद में ओरल थेरेपी में व्यक्ति को रखा जाता है। तो कुछ इस तरह से डॉक्टर द्वारा diarrhoea का ट्रीटमेंट किया जाता है। किस किस प्रकार की टेबलेट दी जाती है, कौन से इंजेक्टेबल दिए जाते हैं, जिसको मैंने पूरी डिटेल्स आपको बताई। और इसके बारे में आप में से काफ़ी दोस्तों ने मुझे डिमांड की थी, सर एक्यूट diarrhoea में कौन से इंजेक्टेबल देते उसका video बनाई। तो दोस्तों यह video था आपकी डिमांड पे, और किस टॉपिक पे आप video चाहते हैं मुझे कमेंट में जरूर से कमेंट बॉक्स करें, जिससे कि आपकी डिमांड मैं पूरी कर सकूं। आप तो अपने दोस्त mohit dahdich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.